जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dream job with Ankit पर। दोस्तों आज हम आपको एक कमाल का ट्रिक बताने वाले हैं, कमाल की वेबसाइट के बारे में बताने जा रहे हैं, जिस वेबसाइट के माध्यम से आप एक सेकंड के अंदर फ़ोटो का background change कर सकते हैं। जिस भी फॉर्म में जो भी मांगे आप उसमें लगा सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग फॉर्म में अलग-अलग मांगता है। किसी में ब्लू मांगता है, किसी में वाइट मांगता है, किसी में ग्रे मांगता है, किसी में ब्लैक मांग लिया मांग लिया, किसी में नीला मांग लिया, ठीक, किसी में पिंक मांग लिया, जो भी कलर मांगे या फिर आपका जो मन हो लगाना, वो आप यहाँ पे देखिए एक क्लिक के अंदर लगा सकते हैं। जैसे जैसे क्लिक करेंगे आपका फ़ोटो का background change होता चला जाएगा। देखिए एक सेकेंड भी नहीं लगता है यहाँ पे background change होने में। तो इसके बारे में आपको हम डिटेल में बताते हैं किस तरह से ये काम करता है। ठीक, इसके अलावा आप चाहें तो इसके पीछे फ़ोटो भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे जिस तरह का चाहे background आप दे सकते हैं, लेकिन पासपोर्ट साइज़ में इसका यूज नहीं करते हैं हम, फुल फोटो में इसका यूज़ करते हैं। तो आप फुल फोटो में भी यूज़ करना चाहें तो इसे कर सकते हैं। तो चलिए अब देर न करते हुए हम शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ पे देख सकते हैं एक से एक background आप लगा सकते हैं अपने फ़ोटो पे, जैसा चाहें वैसा फ़ोटो को बना सकते हैं। तो देखिए इस वेबसाइट का नाम है removebg. इसे गूगल पे आप सिंपली टाइप कर सकते हैं R E M O V E B G। ठीक, इतना टाइप करेंगे, एक ही एम है यहाँ पे, डबल एम नहीं है। removebg इतना टाइप करेंगे आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। रिमूव डॉट बी जी इस वेबसाइट का नाम है। अब यहाँ पे सीधे आप अपलोड फाइल पे क्लिक करेंगे। जिस भी फ़ोटो पे आपको background change करना है, जैसे कि मान लो मेरे ये फ़ोटो का background यहाँ पे वाइट है, तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे। कुछ ही सेकेंड में इसके पीछे का जो background है आप देखेंगे हट जाएगा, ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे हम ऐड background पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर हम पीछे के फ़ोटो रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, अदरवाइज हम यहाँ पे कलर पे क्लिक करेंगे। जो भी कलर हमें चाहिए, मान लो हमें यूपीपी के फॉर्म में अप्लाई करना है तो हमें वाइट कलर चाहिए। अगर आप वाइट रखना चाहते हैं तो वाइट रखिए, सीधे डन पे क्लिक करिए और डाउनलोड कर दीजिए। अब देखेंगे ये दो सौ उन्नीस के बी के अंदर ये फ़ोटो ऑटोमेटिक यहाँ पे हो गई है डाउनलोड। चेंज करना चाहते हैं, मान लो हम ग्रे करना चाहते हैं तो कलर पे क्लिक करेंगे, ग्रे पे क्लिक करेंगे या फिर इस कलर को कर देंगे। देखेंगे डाउनलोड करके ये भी डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए काफ़ी अच्छी क्वालिटी में यहाँ पे डाउनलोड होता है। उसी तरह यहाँ पे हम जो कलर लगाना चाहें, मान लो हमको नीला background चाहिए तो हम नीला पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड करेंगे, हमारा फटाक से डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं विदाउट यानी टाइम वेस्ट किए और बिना पैसे का आप यहाँ पे वेस्ट किए। कोई भी पैसा आपको यहाँ पे नहीं लगने वाला है। नहीं तो आप जब भी कोई भी एआई टूल यूज़ करते हैं तो हर जगह पे पेमेंट मांगा जाता है और एक लिमिट होती है कि आप इतने लिमिट में सिर्फ इतने ही यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद फिर आपको पेमेंट देना पड़ता है। तो यहाँ पे कोई लिमिट, कुछ लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे ना तो हमने लॉगिन किया है ना साइन अप किया है, कुछ भी नहीं किया है।
आप आराम से फ्री में इसे यूज कर सकते हैं, जितनी बार चाहें उतनी बार इसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया है और ये आपका वीडियो आपके काम का है तो इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हैं भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आप हमारे चैनल के माध्यम से टाइपिंग सीखना चाहते हैं या फिर कंप्यूटर का कोई कोर्स करना चाहते हैं तो उसके भी आप बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर पड़े हुए हैं, आप जाके देख सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।